नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे। दोस्तों जैसे कि मैं आपको अभी laptop रिपेयरिंग के बारे में बता रहा हूँ, मैं पहले भी आपको जो है motherboard में जो पावर shorting होती है उसके बारे में कई बार बता चुका हूँ कि कैसे उसको आपको सॉल्व करना है, रिजॉल्व करना। तो आज मेरे पास एक और बोर्ड है जो एसर का बोर्ड, ये सॉरी ये आसूस का motherboard है। और मेरे जितने भी नए भाई सीखने वाले हैं उनको ये पता है कि यार जब भी motherboard में नाइनटीन वोल्ट की shorting होती है, एस आर सी की shorting होती है, तो उसका जो इंडिकेशन उनको पता है वो ये होता है कि या तो डी सी मशीन जो हमारा होता है उसका पावर हाई हो जाएगा, या फिर जो अडेप्टर की लाइट होती है वो बैक चली जाती है, यानी बंद हो जाती है। डी सी पे डी सी पे पावर लगा दीजिए। जैसे डी सी है हमारा इसका, यहाँ जैसे आप पावर लगाएंगे तो जो इसका पावर बैक चला जाएगा, यानी कि लाइट बंद हो जाएगी। लेकिन यार सब में ऐसा नहीं होता है, लेकिन सभी motherboard में ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है। कुछ बोर्डों में आपको पता भी नहीं चलेगा कि नाइनटीन वोल्ट की shorting है, क्योंकि ना ही आपका डी सी मशीन पे शो करेगा, ना ही आपके अडेप्टर पे लाइट बैक जाएगी। तो ये ऐसा ही केस है। इस केस को मैं आपको लाइव सॉल्व करके दिखाऊंगा और दिखाऊंगा कैसे आपको इसको डायग्नोस करना, चेक करना है। तो ये जो motherboard हमारे पास है, इस motherboard में ना तो डी सी की पावर बैक जा रही है, ठीक है, ना ही अडेप्टर की लाइट बंद हो रही है, लेकिन इसमें नाइनटीन वोल्ट की shorting है। लाइव एकदम चेक करके दिखाऊंगा, बिल्कुल समझ लेना, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे भाइयों का मेरा ये सवाल आता है, जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो कमेंट करते हैं कि भाई आप कैसा वीडियो बना रहे हो, जब भी नाइनटीन वोल्ट की shorting होती है तो पावर डी सी बैक जो होता है बैक जाता है, डी सी मशीन पे जो है आपको हाई एम्पियर shorting दिखाएगा। तो ऐसा सब में नहीं होता है। मैं आपको लाइव इसमें दिखा रहा हूँ करके, देखिए टेस्टिंग लाइव दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा मोटिव ये होता है कि जो भी मैं आपको बताऊँ बिल्कुल एग्जैक्ट और सही चीज़ें बताऊँ, ताकि आपको काम करने में आगे प्रॉब्लम ना हो। और कैसे इस बोर्ड को फाइंड आउट करना है, कैसे सॉल्व करना है, वो सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को ज़रा ध्यान से देखना भाई, क्योंकि वीडियो ध्यान से देखोगे तो काम सीखोगे, वीडियो ध्यान से नहीं देखोगे तो काम नहीं सीख पाओगे, क्योंकि ऐसे बताने वाला कोई भी नहीं आपको यूट्यूब पे मिलने वाला जो इतना क्लियरली आपको बताएगा, ठीक है। तो चलो शुरू कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो motherboard मेरे पास रखा हुआ है, ठीक है, इस motherboard में देखिए ये डी सी मशीन है हमारा, जो मशीन से जो पावर कनेक्टर हमारा ये कनेक्टर है, ये डी सी मशीन है मेरा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नाइनटीन वोल्ट जो है मैंने सेट किया हुआ है, जो एम करंट है उसका जो है आपको नीचे दिखाई दे रहा है। अब मैं इसको अगर यहाँ पे इसको कनेक्ट करूँ, ठीक है, यहाँ मैं कनेक्ट कर दिया है, ठीक है, तो आप देखेंगे सत्रह से बीस तो पहुँच गया, लेकिन यहाँ पे कोई हाई एम्पियर नहीं दिखा रहा है और कोई भी shorting नहीं दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर shorting है। मैं आपको लाइव अभी दिखाता हूँ shorting है इसके अंदर। तो चलिए मैंने इसको यहाँ पे निकाल दिया है। तो अब देखो यहाँ पे मैं आपको shorting दिखा रहा हूँ कि इसमें shorting है, क्योंकि मेरे पास बहुत से मेरे भाइयों का यही सवाल होता है कि यार भाई आप कैसे करते हो, यहाँ पर जब भी डी सी मशीन पे shorting होगी, आपके नाइनटी वोल्ट की shorting होगी तो एम्पियर हाई होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको लगा दिया है और ये हमारा मल्टीमीटर सेट है बीप मोड पे, बीप मोड पे मैंने सेट कर रखा है। तो दिखाता हूँ बजर हो रहा है, ठीक है। तो अब ये हमारा डी सी है, वो कनेक्टर है, जिसकी पावर इस मॉसफेट पे आ रही है। यहाँ से इस मॉसफेट से पावर यहाँ आएगी, यहाँ से आएगी, यहाँ से आएगी। ये लाइन जो हमारा सेंसिंग रेजिस्टेंस लगी हुई है और ये लाइन पूरी शॉर्ट है। तो आप देखेंगे कि ये लाइन पूरी शॉर्ट है, जबकि मैं हर बार यही बताता हूँ कि यार shorting यहाँ पे नाइनटीन वोल्ट की shorting होती है तो एम्पियर हाई होता है, लेकिन मैंने कभी ये भी बताया आपको बहुत कई बोर्डों में कि सब बोर्डों में एम्पियर हाई नहीं होता है, कुछ बोर्डों में जो है आपको पता भी नहीं चलेगा डी सी मशीन पे या फिर चार्जर पे कि आपका बोर्ड शॉर्ट हो रहा है। तो ये वही केस है, यहाँ पे नाइनटीन वोल्ट shorting तो है लेकिन आपको ना तो चार्जर पे पता चलेगा ना ही डी सी मशीन पे पता चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखो, अब मेरा जो मैं आपको बताता हूँ यही कहता हूँ कि सबसे पहले आपको नाइनटीन वोल्ट एस आर सी की shorting में ये कंफर्म करना है कि ये shorting जो है आपके किसी कैपेसिटर की है या फिर उन कॉइलों से शॉर्ट हो रहे हैं, यानी कि ये मॉसफेट लगे हुए हैं यहाँ से shorting है। तो अब देखो इसको चेक कैसे करना है, हमको इसको चेक कैसे करना होता है कि हमें जो भी अभी कॉइलों की shorting सबसे पहले हमें चेक करनी है, कॉइलें कोई शॉर्ट तो नहीं है। तो हमें क्या करना है कि अपना जो मल्टीमीटर है उसकी एक प्रोब को जो है सेंसिंग रेजिस्टेंस पर रखना है या फिर जो सेकंड मॉसफेट है यहाँ पर रखना है। इसके बाद हमें क्या करना है कि जितने भी हमारी कॉइलें हैं हमें इन कॉइलों को चेक करना है, यहाँ पे कहीं shorting तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ बीप बजा है लेकिन shorting नहीं है, क्योंकि जो आपका मल्टीमीटर दिखा रहा है वहाँ पे ग्यारह ओम की रेजिस्टेंस दिखा रहा है। ऐसे ही यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी, और इस तरीके से यहाँ पर, इसी तरीके से यहाँ पर, ऐसे यहाँ पर है, सेम यही कंडीशन यहाँ है, सेम यही कंडीशन यहाँ है, यानी कि जीरो ओम की रेजिस्टेंस कहीं नहीं है। अगर जीरो ओम की रेजिस्टेंस आपकी किसी भी कॉइल पे नहीं आ रही, किसी भी मॉसफेट पे नहीं आ रही है, तो इसका मतलब यह है कि आपका इन कॉइलों की shorting नहीं है, मॉसफेट की shorting नहीं है, जहाँ भी shorting है कैपेसिटर की shorting है। अगर मान लीजिए मैं अगर यहाँ पर चेक करता, अगर यहाँ पे जीरो ओम की रेजिस्टेंस आती तो आपकी जो ये मॉसफेट है ये मॉसफेट हो सकता है शॉर्ट है, अगर यहाँ आती तो ये मॉसफेट शॉर्ट हो सकते थे। अगर मैं यहाँ पर चेक करता और जीरो ओम की रेजिस्टेंस यहाँ पर शो करता, ठीक है। तो अब हमें देखो यही कंफर्म करना होता है कि जो हमारी shorting है वो इन मॉसफेट या कॉइल की कहीं से शॉर्ट तो नहीं है। तो किसी भी कॉइल पे जो है हमारा जीरो जीरो ओम का रेजिस्टेंस shorting नहीं दिखा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि जो हमारा जो shorting है वो किसी न किसी कैपेसिटर की shorting है। अगर इस यहाँ से कोई भी कॉइल शॉर्ट दिखाता है, यानी जीरो जीरो ओम की रेजिस्टेंस किसी भी कॉइल पे आती, हम किसी भी रेजिस्टेंस कॉइल पे चेक करते हैं और जो बीप है वो जीरो जीरो ओम की होती, तो हम मान सकते थे कि हमारा जो मॉसफेट वगैरह जो है ये शॉर्ट हो गए, ये मॉसफेट है ये शॉर्ट हो गए। तो हमें पहले उस मॉसफेटों को चेक करके उनको निकालना पड़ता और रिप्लेस करते हमारा बोर्ड ओके जाता। लेकिन अभी shorting क्या है, हमारा कैपेसिटर की shorting है, ठीक है। तो अब एक सिंपल तरीका है कि आप यहाँ पे जो है मैन पावर जो है इसकी दे देंगे डायरेक्ट, तो भी जो भी कैपेसिटर या जो भी आपका कंपोनेंट शॉर्ट होगा वो निकल जाएगा, वो गर्म होने लगेगा। और दूसरा जो है आप फिजिकली भी चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कोई ना कोई कंपोनेंट जो है यहाँ पे रस्टेड या फिर फटा हुआ होगा या फिर गला हुआ होगा, तो आप उससे भी पता करते हैं। तो आप देखिए मैं आपको आपको जूम करके थोड़ा दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप एक एक कैपेसिटर यहाँ पे देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ पता चल जाएगा, किसी ना किसी कैपेसिटर पे जो है आपको आ, कुछ गड़बड़ दिखाई देगा। और जब हमें कुछ नहीं दिखाई देगा तब हम यहाँ पे पावर डाल के चेक करेंगे। तो यहाँ देखिए ये सारे कैपेसिटर, तो यहाँ देख सकते हैं कि इस जगह पे आप देखेंगे कि ये वाला एक कैपेसिटर दिखाई दे रहा है, तो ये कैपेसिटर यहाँ पे आपको थोड़ा सा रस्टेड दिखाई दे रहा है ये वाला, तो हो सकता है कि हमारा ये वाला कैपेसिटर यहाँ पर ख़राब हो गया है, ठीक है। तो हम इसी कैपेसिटर को डायरेक्ट यहाँ से निकाल के चेक करेंगे कि ये shorting हमारी हटती है कि नहीं हटती है। तो अब देखिए मैंने आपको दिखाया कि ये वाला कैपेसिटर हमारा यहाँ पर, ये कैपेसिटर जो हमारा यहाँ पर रस्टेड दिखा रहा है, तो हम इसको डायरेक्ट इसी को निकालते हैं।
छोड़ छोड़ दो। तो अब मैंने देखिए यहाँ पे जो कैपेसिटर था उसको हटा दिया, रस्टेड कैपेसिटर को, और अब हम चेक करते हैं यहाँ पे देखिए हमारा जो shorting है वो हटाया कि नहीं हटाया। तो हमने लगाया ग्राउंड के साथ और ये हमारा बीप मोड पर सेट है हमारा, ठीक है। और ये देखिए सेंसिंग रजिस्टिंग यही वाला था, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे अब कोई shorting नहीं है, ठीक है। ये वाली shorting जो थी हमारी यहाँ से shorting हट चुकी है, ठीक है। तो अब देखा सिंपल आपने कि मैंने इस कैपेसिटर को हटाया और ये shorting यहाँ से अब नहीं है, हट गई है। तो कहने का मतलब ये है, मेरा समझाना ये चाहता हूँ मैं आपको कि हर motherboard के ऊपर ज़रूरी नहीं है कि आपका एम्पियर हाई हो। कुछ बोर्डों में जो है एम्पियर हाई नहीं होगा, नॉर्मल एम्पियर रहेगा, फिर भी आपका जो एस आर सी का shorting होगा। यहाँ पर जो सारा खेल होता है, जो ये मान मॉसफेट लगे हुए हैं हमारे, जो इसकी बायसिंग बनाई गई है उसका सारा खेल होता है, ठीक है। तो ये अलग अलग बायसिंग के हिसाब से अलग अलग तरीके से काम करते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसको कैपेसिटर के द्वारा फिक्स कर देते हैं, लगा देते हैं दूसरा कैपेसिटर, और फिर चेक करेंगे हमारा बोर्ड ऑन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे जो कैपेसिटर है यहाँ पे इसको फिक्स कर दिया द्वारा। अब हम इसको क्या करेंगे, बोर्ड में पावर लगा के चेक करेंगे कि हमारा बोर्ड यहाँ पे ऑन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ देख सकते हैं कि एम्पियर जो इसके पूरे उठा लिए हैं और हमारा लैपटॉप जो है यहाँ पे ऑन हो गया है, ठीक है। तो बिल्कुल लाइव आपने देख लिया कि किस तरीके से आपको shorting निकालना है। तो भाई देख लिया किस तरीके से जो है आप बड़ी इजी तरीके से shorting को निकाल सकते हैं। और shorting में हमेशा ऐसा नहीं है कि आपको नाइनटीन वोल्ट का जो shorting दिखाई देगा या फिर डी सी मशीन पर दिखाई देगा या फिर चार्जर की लाइट बैक जाएगी। सब बोर्डों में ऐसा नहीं होता, किसी किसी बोर्डों में होता है। तो मैंने दोनों ही तरीके आपको बता दिए हैं वीडियोज़ के अंदर कि किस तरीके से इनकी shorting निकालनी होती है। shorting निकालने का इंटरनली आपको तरीका सेम है, बस चेक करने का तरीका आपको आना चाहिए, जो कि मैंने आपको बता दिया है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में इस किसी और टॉपिक का। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय भारत, नमस्कार।